ठीक है एफआरएस करेंगे लेकिन सब पे होना चाहिए ना।
सब पे होना चाहिए ना सर।
सिर्फ कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ क्यों करेगा?
और मुझे मूलभूत सुविधा वो तो दे सरकार।
परमानेंट में डॉक्टर नहीं है।
जो मूलभूत।
हम आपको बता दें कि बिहार राज्य के अंदर स्वास्थ्यकर्मी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर खासकर संविदा कर्मी। बता दें कि हिलसा के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कैंपस में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर स्वास्थ्य कर्मी है और अपनी मांग को लेकर वह हड़ताल पर है। नालंदा जिला के सिविल सर्जन जितेंद्र कुमार सिंह जैसे ही हिलसा के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में शुक्रवार को पहुंचे कि स्वास्थ्य कर्मियों ने उनसे घेराव कर दिया है और कहा है कि जल्द ही हमारी मांग पूरा कर लिया जाए। बता दें कि वह मांग क्या है। वह मांग है कि अब डिजिटल तरीके से उनकी उपस्थिति ली जाएगी और दिन में तीन बार उपस्थिति ली जाएगी। अगर ग्रामीण क्षेत्र में उनका ड्यूटी है तो सुबह के नौ बजे से शाम के पाँच बजे तक ड्यूटी होगा और ड्यूटी के दौरान तीन बार उपस्थिति दर्ज करना होगा। जबकि पुराने जो स्वास्थ्यकर्मी हैं उन्हें किसी प्रकार के बंधन नहीं है, उन्हें मैनुअल तरीके से ही उपस्थिति दर्ज करना होगा। इसी का विरोध कर रहे हैं और नालंदा जिला में भी जितने भी पीएससी हैं वहाँ स्वास्थ्यकर्मी प्रदर्शन कर रहे हैं और यह देखने को शुक्रवार को मिला कि जैसे ही सिविल सर्जन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हिलसा में पहुंचे कि उन लोगों ने उन्हें घेराव कर दिया है, अपनी मांग को उनके सामने रखने का काम किया है। सिविल सर्जन ने कहा कि जितना हो सकता है आप लोग की बातों को ऊपर पहुंचाने का काम करेंगे।